नमस्कार गूंडा पोस्ट देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ चंदन सुकला हम आपको बतादें कि जिलादिकारी नेहा सर्मा ने एक अनोखी पहल सुरू की है गाउं गाउं में चौपाल लगाती हैं और गाउं की समस्या का गाउं में ही निदान करने का पूरा प्रयास करती है हम आप बतादें कि इसी कड़ी में उन्होंने रूपई डी बलाक के ग्राम पंचायत सहजनवा में चौपाल का आयोजन हुआ था और यहां पर एक दिव्यांग बेक्ती जिला अधिकारी के पास पहुलते हैं और उनसे गुहार लगाते हैं कि हमको चलने फिरले में बहुत समस्या होती है हमको एक ट्राइस साइकल उपलब्द करवा दीजिए अधिकारी वहां पर मोके पर उनको तलब किया जाता है डीम के द्वारा उनको फटकार भी लगाई जाती है कि इनको ततकाल आप प्राइस साइकल उपलब्द करा है प्राइस साइकल ना होने के बावजूद इनको दो दिन बाद इनको ट्राइस साइकल ना होने के बावजूद प्राइस साइकल दे दी जाती है अब वो वैक्ती जो लाल बावू है उनके आवास पर हम पहुंचे हैं और वो हमारे साथ इसमें मौझूद हैं इनसे बात करेंगे आप देख सकते हैं कि यह जो आप देख रहे हैं यह नई ट्राइस साइकल इनको यहां के दिब्लांक सभ् आपको बुलाया गया था उस दिन क्या हुआ था आपके गाउं में आई थी जिलादिकारी तो आपने क्या जिलादिकारी से कहते हैं आपने उस दिन जब चोपाल में जिलादिकारी आपके गाउं में आई थी तो आप गए उनके सामने आपने आप उसमें दिख रहा है कि आप ऐसे किसी तरीके से चल कर गए और क्या कहां तो कहें कि इनको साइकल देदू तो हम मोटर साइकल के फारं भरिन ना आपको कैसे बुलाया गया किसने बुलाया यहां लाकर दिये हैं कि आपको बुलाया गया कि आपको फिर उन्होंने दिया तो आपने कहा नहीं कि हमको बैटरी वाला दीजिए कहन ना तो कि इनकी आओ के बजट याई तो फिर लाहबों लई जाएं क्या कहना चाहेंगे इस प्रकार से आपको यह साइकल मिली अब आप चलने फिर अमा आसानी होगी क्या कहना चाहें अब ठीक है साहब चले फिर एक तो बढ़िया हैं मैं दिक्कत तो हमें ना यह कुछ मगर अबू मिल जा तो हमें आसान हुजा साहब अली अगर मिल जाती है यह आप देख सकते हैं कि यह लाल बाबू है इनके आवास पर हम पहुंचे हैं बारिस भी हो रही है हम आपको बताते हैं कि इस प्रकार से इन्हों ने यहाँ चोपाल का यहोजन होता है और यह गुहा हैं इनको जरुत मंद हैं उनको आप खुने उपलवद करा देते हैं लेकिन मोके पर वु इनको बैटरी वाली साइकल चाहे, क्योंकि अभी देख लीजिए युवा है, इनको दूर दराज कहीं जाना होता है, तो बड़ी समस्या होती है, अगर किलो मिट्रों का सफरता है करना हो, तो बहुत बड़ी समस्या इनको होती है, ऐसे में नोंने गुहार लगाई थी, कि इन इस तरीके की चौपाल आयोजित होती हम आपको बता दें, पंचायद भौन में, सबसे बड़ी बात कि पंचायद भौन की जो कंडिशन है, जो इस्तती है, जब वहाँ पर चौपाल का आयोजन होगा, जिला अधिकारी के साथ साथ तमाम संबंधित अधिकारी वहाँ पहु और ततकाल कारवाई भी होती है, ततकाल अधिकारी जो हैं उस अमल करते हैं और कारवाई भी उस पर हो जाती है, जिस प्रकार से ये चौपाल दिन बदिन आयोजित हो रही है, और हर लगभग ग्राम सभाओं में इस चौपाल का आयोजन हो रहा है, ये एक बहुत आरामदा तो इस प्रकार से यहां से अगर लोग जाकर मुख्याले पर छोटी-छोटी समस्या जैसे कि आप लाल बाबू की बात ले लीजिए अगर यह वहां जाकर अपनी समस्या बताएंगे और वहां ना जाकर यहां पर अगर इस तरीके से उनको जिला अधिकारी मजूद मिल गई त को जिले पर जाकर वहां पर अधिकारी उसे मिलकर लंबी लाइनों में लगकर अपनी समस्या की गुहार लगानी पड़ती है आप देखते हैं गोंडा पोश्ट नमस्कार